दोस्तों, कैसे हो आप लोग? यार मैं आप सभी को welcome करता हूँ JR Tutorials के चैनल में। यार अब तक तो तुम मुझे जान ही चुके होंगे, लास्ट वीडियो में सर ने मुझे इंट्रोड्यूस करा दिया था। यार मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ Commerce, और Commerce में भी दो सब्जेक्ट थे मेरे, अगर जिसने नहीं देखा है तो उसके लिए बता रहा हूँ स्पेशली। मेरा नाम है यार गौरव मुंद्रा और मैं यार तुम्हें दो सब्जेक्ट पढ़ाऊंगा, जिसमें पहला है एसपी एंड सेकंड है ओसीएम। तो यार गाइस, हमने इंट्रोडक्टरी वीडियो तो दे दी थी, अब बिना कुछ समय वेस्ट किए हमें हमारे सिलेबस की तरफ पढ़ना बढ़ना है और यार एक अच्छी तरह से अपने हमारी इलेवेंथ स्टैंडर्ड के करियर को यहाँ से हम स्टार्ट करते। लेकिन दोस्तों पहला ही वीडियो है, मैं आपको सीधा टेक्स्ट बुक की तरफ नहीं ले जाऊंगा, मैं उससे पहले आपको कुछ एक आइडिया देना चाहूंगा कि यार एक एसपी में कैसा सिस्टम होता है और एक जब आप Commerce में आते हो वो जो सिस्टम है वो आपको ग्रेजुएशन तक चलने वाला है। तो यार मतलब ये सब्जेक्ट इतना इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि यार देखो ये सब्जेक्ट कैसा है ना, लॉ से रिलेटेड है। तुमने कभी लॉ के बारे में सुना है? तो काफी लोगों ने सुना ही होगा लॉ यानी कि रूल्स एंड रेगुलेशंस। लेकिन तुम्हारे मन में ये ख्याल आया होगा सर ये लॉ जो है ये बनाता कौन है, तो उसके बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं ना। तो यहाँ पे आप तुम बोर्ड पे देख सकते हो, और काफी लोग कह रहे थे कि यार सर व्हाइट बोर्ड का इस्तेमाल कीजिए, जो बोर्ड है आपका डिजिटल बोर्ड उसका इस्तेमाल कीजिए। तो बस यार आज हम उसका इस्तेमाल तो बिल्कुल करने वाले। और अभी यार अब चलिए अपन स्टार्ट करते हैं जो मैंने बोर्ड पे लिखा है, और मेक श्योर यार तुम पूरी वीडियो स्टार्ट से एंड तक देखो जो मैंने अपने फीस के तौर पर मानी थी। अब देखिए यार दोस्तों, आप यहाँ पर बोर्ड पे देख सकते हो, यहाँ पे लिखा है बिल। तुम्हारे मन में पहला ख्याल आएगा सर कौन सा बिल, वो जो मैं कपड़ा खरीदता हूँ वो वाला बिल? नहीं जी दोस्तों, ये जो बिल है यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हो एक पेपर है यहाँ पे जिसमें हमने लास्ट में सब्सक्राइब करके लिखा है। यहाँ पे बिल में लोग क्या करते हैं ना, अब ये कौन लोग इसके बारे में हम बाद में डिसाइड करेंगे। पहले लोग क्या करते हैं ना, एक बिल तैयार करते, उसमें नोट लिखते हैं कि यार हमें ये सब चेंजेस चाहिए, हमें ये सब इंप्लीमेंट करना है। अब वो जो इंप्लीमेंट करते हैं ना, अब ये एक बहुत बड़े लोग हैं, ऑब्वियस सी बात है यार, कोई हमारे जैसे लोग तो होंगे नहीं जो लॉ बना रहा है, एकदम एक्सपर्ट्स होंगे जिनके पास बहुत सारा एक्सपीरियंस होगा, सिर्फ वही लोग लॉ बना सकते हैं बिल्कुल। अब ऐसा तो नहीं अंदर से एक सेकंड में बच्चा बैठा है, सर मेरे को टेंथ में नाइन्टी परसेंट मिला था, क्या मैं लॉ बना सकता हूँ? जी नहीं मेरे भाई, आपको क्या करना है ना, आपको एक पेपर लेना है, ऐसा तो होगा नहीं। इसके पीछे एक बहुत बड़े लोग बैठते हैं, जितने भी अपने इंडिया के सबसे स्मार्ट से स्मार्ट लोग कह लो, वो जाकर लॉ बनाते हैं। बिल्कुल हर कोई तो नहीं बना सकता, वरना आज तो मैं भी घर पर बैठ के लॉ बना देता। तो कैसा होता है, एक सारे एक्सपर्ट्स मिले, उनने एक पेपर में लॉ तैयार किया जो हमारे नेशन में इंपॉर्टेंट है और उसको लाना बहुत जरूरी है। मे भी जरूरी ना हो हमारे किसी और पर्सपेक्टिव से, लेकिन एक पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो जरूरत है। तो उस पेपर में किस चीज की नीड है वहां पे लिख लिया, जो कि एक जिसको हम बिल कहते हैं। कभी भी हम किसी पेपर में लिखे कुछ लॉ यहाँ पे लिख के आए एक्सपर्ट्स, उसको बिल कहते हैं। अब ये जो बिल है ये सबसे पहले जाएगा राज्यसभा में। आपने सुना होगा ना यार, हाउस ऑफ पार्लियामेंट में, कभी टीवी में भी देखी होगी कि यार ये राज्यसभा क्या होता है। तो ये ऐसे बनता है लॉ। सबसे पहले आया बिल, बिल गया राज्यसभा में, यहाँ पे कुछ लोग बैठे हैं। अब तुम सोचोगे सर कौन लोग बैठे हैं, मतलब मुझे जानना है। तो सर ये कैसा होता है ना बेटो, देखो यार दोस्तों कैसा होता है कि जितने भी मतलब आप कह सकते हो हमारे जो होम मिनिस्टर है, ये सारे जो मिनिस्टर्स हो जाते हैं, जितने भी हमारे पार्टीज में रिलेटेड जो पोस्ट में अच्छे खासे पोस्ट में होते हैं, वो सब यहाँ पे राज्यसभा में बैठते हैं और उसी के नीचे लोकसभा में भी लोग बैठते हैं जो कि अच्छे पोजीशन पे होते हैं।
यहाँ पे ये लोग डिस्कस करते हैं बिल के बारे में कि यार क्या ये बिल सही है कि नहीं, क्या हम इसे एक्सेप्ट करेंगे तो इससे लोगों का भला होगा या नहीं। यहाँ पे वो डिस्कस हो गया। फिर राज्यसभा का जैसे उनको एक्सेप्टेंस मिल जाता है तो सीधा जाता है लोकसभा में। अब लोकसभा में भी कुछ और लोग होते हैं, वो उस बिल को डिसाइड करते हैं क्या इस बिल लाने से हम लोगों का फायदा होगा, हमारे ओवरऑल हमारे सोसाइटी हमारे नेशन का बेनिफिट होगा या नहीं, तो वो यहाँ लोकसभा में डिसाइड होता है। कभी कभार ऐसा भी होता है कि राज्यसभा से बिल नहीं गया, सीधा लोकसभा में आया, लेकिन दोनों में से कोई तो एक हाउस पार्टी में जाती है, दोनों में से किसी का एक का भी एसेंट चाहिए, या कभी किसी चीजों में किसी मैटर्स में दोनों पार्टीज दोनों हाउस ऑफ पार्लियामेंट का डिसीजन जरूरी होता है। क्योंकि कैसा है ना दोस्तों, इन दी एंड जो है एसेंट, आप जिसको कह सकते हो, जो भी एक्सेप्टेंस है इन द एंड वो हमें चाहिए प्रेसिडेंट का। अगर प्रेसिडेंट ने यस कहा तो उसको हम एक्ट बना देते, यहां से बिल स्टार्ट हुआ, यहां जाके एक्ट बना। हम किसको पढ़ते? हम जो लोग, नॉर्मल लोग, जो आम आदमी, वो किसे रेफर करता है? एक्ट को। हम बिल को नहीं देखते यार, ऐसे तो हजारों बिल बनते हैं, काफी बिल बनते हैं और फाड़ दिए जाते हैं, क्योंकि वो इंपॉर्टेंट नहीं होता। जिस पे प्रेसिडेंट का डन कर दिया प्रेसिडेंट ने, हम तभी तो फॉलो करेंगे, और प्रेसिडेंट जी ने अगर हाँ कर दी तब वो जाके एक्ट बनता है। कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट एक्ट्स यहाँ पे देखो आप बोर्ड पे मैंने लिखे, जिसमें सबसे पहला है कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, सोगा यानी कि sales of goods act, IPA यानी कि इंडियन पार्टनरशिप एक्ट, उसके बाद कंपनीज एक्ट, जो कंपनी एक्ट आपने अभी हम कितने देर से कंपनी की बात कर रहे थे, तो वही कंपनी एक्ट हम हमारे सेक्रेटरियल प्रैक्टिस वाले सब्जेक्ट में फॉलो करते हैं। और उसके बाद रजिस्ट्रेशन एक्ट, चलिए आपको सबको पता चलेगा, अभी तो आपने इनका सब नाम समझिए, क्या लिखा क्या गया है, ठीक है। आप पहले मुझे ये बताइए, क्या आप समझे एक बिल एक एक्ट कैसे बनता है? कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है। कोई डाउट हो लिख दीजिए। अब उसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे सुप्रीम लॉ ऑफ इंडिया कभी सुना है सर? सुप्रीम, ठीक है, मतलब कि सबसे ऊपर वाला लॉ, लेकिन सर लॉ का हम समझ गए, रूल्स एंड रेगुलेशंस जो कि गवर्नमेंट के आदमी बनाते हैं, हमारे जो लोग हैं, हमारी जो पब्लिक है, उनकी सेवा के लिए, इतना तो क्लियर हुआ, उसको लॉ कहते हैं, हाँ ना दोस्तों। पर कभी आपने सुना है, आपने कभी सोचा है सर सुप्रीम लॉ यानी कि कभी लॉ बनाते वक्त उसके दिमाग में सबसे पहला ये चीज तो आना ही चाहिए, हम ऐसा लॉ बनाएंगे कि जिससे सुप्रीम लॉ को दिक्कत ना हो, जिससे सुप्रीम लॉ के जो रूल्स एंड रेगुलेशंस वो फॉलो हो। सुप्रीम लॉ ऑफ इंडिया कभी आपने सुना है? और अगर जिस बच्चे ने सुना है वो पक्का कमेंट में लिखेगा। और अगर आपको नहीं पता था इससे पहले तो मैं आपको बता दूं, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को कहते हैं सुप्रीम लॉ ऑफ इंडिया, समझे? अगली बार कोई अगर पूछे हमारे देश में सबसे ऊंचा लॉ जिसको हमें सबसे पहले फॉलो करना पड़ता है, तो वो है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। अब यहाँ पे मैंने जैसे आपको बताया कुछ लॉज के बारे में, ये भी आपको हमें एसपी में बताया जाएगा, थोड़ा सा आइडिया दिया जाएगा। अब गाइस चलिए आइए यहाँ पे, अब ये देखिए, सर बोले कि सर ये क्या लिखा है, पहली बार रीड कर रहा हूं, बताता हूं यार। जैसे ये देखो, इसको कैसे रीड करते हैं, सेक्शन, ये मैंने लिखा है सेक्शन, उसके आगे क्या लिखा है मैंने, सेक्शन टू, इसको रीड कैसे करना है आज पहले हम वो सीखेंगे। क्या लिखा है यहाँ पे, सेक्शन टू सबसेक्शन ट्वेंटी इसको रीड, ये जो मैंने एरो बनाई, ये जो ब्रैकेट टाइप्स बनाए, इसको सबसेक्शन कहते हैं। Section two subsection twenty of companies act, इसको रीड कैसे करेंगे? सेक्शन टू सबसेक्शन, जो ब्रैकेट है उसको सबसेक्शन कहते हैं। Section two subsection twenty of किसका? कंपनीज एक्ट। मतलब कि अब देखो यार, लॉ है, अगर मुझे उसमें फॉलो करना पड़ेगा ना यार, मुझे ऐसा थोड़ी मैं हर एक एक रीड करते बैठूंगा, मुझे जो चाहिए मैं सीधा उसका, अगर मुझे नंबर पता हो, नंबर इन द फॉर्म, यहाँ पे सेक्शन बोलते हैं उसे लॉ के शब्दों में, है ना। तो यार अब जैसे मुझे पता होगा सेक्शन टू सबसेक्शन ट्वेंटी में कंपनी के डेफिनेशन के बारे में दिया गया है। अब यार मैं कंपनी लॉ का एक्ट खोल के रीड करते थे तो नहीं बैठूंगा ना, मुझे एक सेकंड में अगर मिल जाए तो उसकी नंबरिंग होती है ना, ए बी सी डी, वैसी नंबरिंग होती है सेक्शंस में, जिसको हम सेक्शन कहते हैं, और ये लॉ में लिखा रहता है। अब जैसे यहाँ पे दोस्तों सेक्शन टू सबसेक्शन ट्वेंटी, यहाँ पे कंपनी का डेफिनेशन है। अब किसी को डेफिनेशन रीड करना है वो पूरा लॉ तो पढ़ते नहीं बैठेगा, उसको डेफिनेशन पता है, गूगल पे सर्च करा section two subsection twenty of companies act, इसको रीड कैसे करना। अब देखिए नीचे देखिए, अब ऐसा कोई एक्ट नहीं है दोस्तों, ये तो मैंने क्रिएट करा है। सेक्शन टू कैसे पढ़ेंगे, subsection A of JR tutorials act, ऐसा कोई एक्ट नहीं है, लेकिन मैं आपको बस सिखाना चाहता था कि इसको रीड कैसे करते दोस्तों, ठीक है, एकदम क्लियर। कुछ भी अगर डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में प्लीज बताइए, मुझे इंस्टा पे कांटेक्ट करिए, और राहुल सर तो है ही, क्या टेंशन लेते हो यार। बाकी ठीक है, देखिए अब एक समराइज करते हैं इसको। यहाँ पे ये जो एक्ट है, हम कंपनी एक्ट जो है एसपी में पढ़ेंगे, और ये जो बाकी सब है ये आने वाले, आने वाले, टेंशन ना लो। कॉन्ट्रैक्ट एक्ट इस सब में, इन सब का आप कह लो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये जितने भी फाउंडेशन के एग्जाम हो गई ना, सीए फाउंडेशन, कंपनी सेक्रेटरी का फाउंडेशन, सीएमए के फाउंडेशन में जो लॉज होते हैं, लॉ का एक सब्जेक्ट होता है फाउंडेशन बच्चों के लिए, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा लेसन, चार लेसन लिख दिए मैंने, ये चार आते हैं तुम्हें, और बहुत ईजी है, बहुत इंटरेस्टिंग है, मजा आ जाएगा। Supreme law of India, constitution, कोई बच्चा नहीं भूलेगा, रीड करना आ गया है ना। और बिल कैसे बनता है, एक्ट। अब जैसे आप सुन लो, अब कंपनी एक्ट हमारे लेक्चर में, हमारे लेसन में, आई मीन हमारे एसपी के सब्जेक्ट में है ना दोस्तों, तो कभी किसी दिन कंपनी एक्ट कभी एक बिल हुआ होगा, कभी सोचा होगा ना यार सर कंपनी एक्ट, इसको आप एक्ट क्यों कहते हैं? क्योंकि पहली बात ये एक बिल था, कब ये बिल बना होगा ऐसा कभी सोचा है यार? मैं चलिए आज सोचता यार, तुम्हारे साथ ही सोचूंगा मैं, क्योंकि देखो यार मैं तो छोटा था, आई मीन मैं तो था ही नहीं यार, क्योंकि ये जब बिल था ना, ये जब एक बिल के फॉर्म में था, कब था ये जो बिल के फॉर्म में था गाइस, वो था 1956 के ईयर में, समझ रहे हो आज क्या चल रहा है 2022, भाई साहब मतलब 1956 में ये एक बिल के फॉर्म में था। उस बिल को पहले यहाँ पे गया, फिर यहाँ पे गया, फिर प्रेसिडेंट जी ने डन कर दिया, अब डन कर दिया तब एक्ट बन गया, इसलिए अब आज हम कहते हैं कंपनीज एक्ट। लेकिन सर कंपनीज एक्ट के बाद कुछ ईयर भी तो होगा, 1956 का एक्ट हम आज भी फॉलो करेंगे। 1956 के एक्ट को हम लोग उसको एक्ट को फॉलो करते थे दो, 2012 तक दोस्तों। अब सर आप सोचोगे सर यार 2012 तो बहुत, अ, मतलब 56 का एक्ट इतना अच्छा बनाया गया है, 2012 तक चला, कुछ उसमें चेंजेस नहीं होते।
देखो यार चेंजेस तो होते हैं, क्योंकि यार हमारे देश में ना इतने शातिर लोग हैं कि वो दिन भर दिन कुछ ऐसा करते हैं कि वो लोग फ्रॉड करने की कोशिश करें, कुछ भी करे कुछ। अब देखो यार 1956 में लिखा गया है, हर एक चीज तो सही नहीं होगी ना, कुछ तो ऊपर नीचे होगा। तो आज के लोग क्या उसको होने देते रहेंगे जो गलत हो रहा है? बिल्कुल नहीं, उसको सही करने की पूरी कोशिश करेंगे ना दोस्तों। अब उसको जो सही करते उसमें वो लोग जो एडिशन करते हैं या फिर कुछ मैटर को डिलीट करते, उस मैटर को हम चेंजेस कहते हैं हमारे लैंग्वेज में। लेकिन चेंजेस ये ऐसा वर्ड नहीं है जो लॉ का शब्द उसको एक्सेप्ट करे। लॉ में से क्या कहते हैं? अमेंडमेंट। क्या कहते हैं दोस्तों? अमेंडमेंट। ये वर्ड को याद रखना है। देखिए इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के बच्चे से ये एक्सेप्ट नहीं किया जाता कि उसको ये आता है, ये बहुत बड़ा वर्ड है, मैं कह रहा हूँ। ये जो प्रोफेशनल्स होते हैं ना, सिर्फ उन्हें पता होता है ये सब चीजें कि लॉ में कैसे वर्ड यूज किए जाते हैं और कब, ठीक है। तो ये चीजों का आप ध्यान रखना है। तो चलो यार अब बिना कोई टाइम वेस्ट किए अपन सीधा चलते हैं अपने सब्जेक्ट की तरफ। यार दोस्तों अब तक जितना भी हमने सीखा ये हमारे एसपी के रिलेटेड तो नहीं है, लेकिन ये आपके पूरे Commerce के करियर से रिलेटेड है। अब चलते बिना कोई टाइम वेस्ट किए अपन सीधा अपने सब्जेक्ट पे चलते हैं। हमारा फर्स्ट लेसन सेक्रेटरी है ना दोस्तों। अब चलिए सीधा इस वर्ड पे आते हैं, सेक्रेटरी। क्या ये सेक्रेटरी आज से ही हम मतलब नया नया वर्ड आया इस मार्केट में? नहीं जी दोस्तों, ये जो वर्ड है ये बहुत पहले ही आ चुका है। अब याद करो यार किंग्स एरा, मतलब जब एक किंग होता था जो अपने लोगों को संभालता था, अब वो किंग इतना बिजी होता था कि उसको वॉर करने पड़ते थे। तो यार वो सब अपने किंगडम के नीड्स, आप कह सकते हो फाइनेंस के नीड्स, फाइनेंस को मैनेज कौन करेगा, कहाँ पे दिक्कत हो रही है कि नहीं, अब ये सब चीज़ों को मैनेज करने के लिए किंग ने एक बंदे को अपॉइंटमेंट कर रखा था, एक अपॉइंट कर रखा था। अब वहां पे उस टर्म को हम लोग उस जमाने में कहते थे सेक्रेटरी। अब वही वो इतना इंपॉर्टेंट काम करता था, उसी इंपॉर्टेंस को याद रखते हुए उसको कंपनी एक्ट 2013 में भी एक रोल दिया गया। अब देखो यार कैसे, अब ये देखो यार यहाँ पे ये हमारे राहुल सर है। अब राहुल सर खुद का काम खुद कर सकते हैं ना, वो खुद चल सकते हैं, वो बोल सकते हैं, वो सिखा सकते हैं, वो खुद सीख सकते हैं। लेकिन एक कंपनी है जेआर कंपनी, इसके हाथ पांव दिख रहे हैं आपको कहीं? नहीं ना यार, ये क्या कर सकती है, ये किस, ये जो काम है ये अपना काम कैसे करेगी? तो उसके लिए उसको एक पर्सन की नीड होगी। अब इस पर्सन की नीड हम किस में लिखा गया है? कंपनीज एक्ट 2013 में। अब तुम सोचोगे सर क्या हम भी एक कंपनी का काम कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हो दोस्तों, लेकिन उसके लिए आपको मेंबर बनना पड़ता है आईसीएसआई का। सर क्या ये ये institute of company secretaries of India. अब यहाँ पे आप एक क्वालिफाइड पर्सन बन जाओगे, उनकी आपको एग्जाम्स क्लियर करनी होती है, तभी आप एकदम एलिजिबल होगे एक कंपनी का कंपनी सेक्रेटरी बनने का। अब सर आप बोलोगे क्या सर हमें तो सिर्फ फाइनेंस ही तो मैनेज करना है। नहीं मेरे दोस्त, ऐसा नहीं होता है। कंपनी सेक्रेटरी का एक बहुत बड़ा काम होता है। अब जैसे समझो यार, एक कंपनी है, कंपनी में कैसा लेवल्स होते हैं? तीन लेवल होते हैं। एक होता है टॉप लेवल, एक होता है मीडियम लेवल, मिडल लेवल और एक होता है लोअर लेवल। अब दोस्तों यार देखो टॉप लेवल में कौन लोग होते हैं पता है? हमारे सीईओ, सीएफओ, जितने भी बड़े लोग जो डिसीजन लेते हैं, डायरेक्टर हो गए। सर अब कंपनी सेक्रेटरी का इतना बड़ा काम है तो कौन से लेवल में है वो? आपने भी सोचा होगा।
लोअर नहीं, मिडल नहीं। जी दोस्तों वो है टॉप लेवल, क्योंकि देखो ना यार कंपनी सेक्रेटरी सारे कंपनी का काम मैनेज कर रहा है, कंपनी सेक्रेटरी उसका हाथ पांव बन रखा है कंपनी का, कंपनी सेक्रेटरी वॉइस है उस कंपनी की। मतलब देखो यार अगर कंपनी को किसी के साथ मीटिंग करनी होती है तो वो मीटिंग कौन अरेंज करके देता है? कंपनी सेक्रेटरी। अगर उस मीटिंग में कंपनी का सिग्नेचर चाहिए रहता है, अब कंपनी के हाथ पांव तो नहीं है, कंपनी साइन कैसे करेगा? तो यहाँ पे टॉप लेवल से दो बंदों का सिग्नेचर चाहिए रहता है जिसको कहते हैं डायरेक्टर, आगे सीखने मिलेगा, टेंशन ना लो। और इसमें से एक साइन जाता है सीएस का, मतलब कि कंपनी सेक्रेटरी है। तुम सोच रहे हो कंपनी सेक्रेटरी का रोल कितना बड़ा होता है। अब यार क्योंकि वो कंपनी का हाथ पांव बन रखा है, एक, एक अलग सा इंसान तो चाहिए रहेगा ना कंपनी को मैनेज करने के लिए। अब तुम सोचोगे सर इसकी नीड क्या है, मतलब कंपनी सेक्रेटरी की नीड तो अभी हमने समझी, क्या कंपनी का पूरा एक आप कह सकते हो उसका स्केड्यूल, एक बंदा बंदा एक ऐसा इंसान जो सिर्फ कंपनी मैनेज कर रहा है। अब तुम करोगे सर यार ऐसे तो काफी लोग भी कंपनी को मैनेज करते नहीं, एक सीएस का जो एक स्पेशल फंक्शन है उसका मेन टास्क यही दिया रहता है कि उसको कंपनी के डे टू डे नीड को चेक करते रहना है, मतलब जो भी कंपनी में चल रहा है वो सब अपडेट करना है। किसको अपडेट करेंगे? गवर्नमेंट को। और याद रखते हुए करना है कि जब वो गवर्नमेंट को अपडेट करेगा तो उसके लिए कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस को भी फॉलो करने पड़ेंगे, यानी कि लॉ को अपने दिमाग में चलते हुए रखना है। किसका लॉ देखेगा? कंपनीज एक्ट 2013। अब बात करते हैं दोस्तों यार यहाँ पे मेंबर की तो हमने सीख ली थी, उसको आईसीएसआई का मेंबर बनना पड़ता है। अब यहाँ पे बात की जाए लैटिन वर्ड की, तो यार कंपनी सेक्रेटरी जो है ना ये एक लैटिन वर्ड से डिराइव हो चुका है, मतलब कि एक लैटिन वर्ड से उसको लाया गया है, जिसका लैटिन वर्ड इसको लैटिन में कहते हैं सेक्रेटेरियस। एक इसका मतलब होता है कि यार अपने आप में ये एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पर्सन है। इंपॉर्टेंट क्यों, अब वो तो मैंने बता दिया ना यार, एक कंपनी मैनेज कर रहा है पूरी की पूरी, मतलब कि आप कह सकते हो पूरा डे टू डे वर्क, जितनी भी फाइलिंग होती है, जीएसटी की फाइलिंग होती है, लॉस को फॉलो करना पड़ता है, वो सब कौन करता है? कंपनी सेक्रेटरी। अब अब देखो यार ये कंपनी खुद तो कर नहीं सकती ना, बस। तो ये था यहाँ पे इंट्रोडक्शन कंपनी सेक्रेटरी का, मतलब हमारे फर्स्ट चैप्टर के कुछ पैराग्राफ्स कह लो आप। इंट्रोडक्शन हो गया, लैटिन वर्ड हो गया, नीड हो गया, मेंबर कैसे बनना है आपको समझ गया। अब चलते सीधा दोस्तों नेक्स्ट पे, वो है फीचर्स। मतलब सर एक सेक्रेटरी का फीचर्स क्या होता है, वो कैसा बंदा होना चाहिए। अब चलिए मतलब उसकी एबिलिटी क्या है उस पर ध्यान देते हैं। फीचर्स यानी कि कैरेक्टरिस्टिक, एक बंदे का, एक पर्सन का, अब वो कैसा इंसान है, अब उसके बारे में हम बात करेंगे, वो कैसा होना चाहिए इस टर्म में, यहाँ पे ये बात करते हैं। इंडिविजुअल, अब एक कंपनी सेक्रेटरी एक अकेला इंसान ही होना चाहिए, ऐसा नहीं कि तीन लोग मिलकर एक कंपनी सेक्रेटरी का काम कर रहे हैं, वो हमेशा अकेला होना चाहिए, मेंबर ऑफ आईसीएसआई होना चाहिए, इतना तो आपको क्लियर हो चुका है अब तक। उसके बाद ये ड्यूटीज, यार ड्यूटीज उसको इतना सारा इंपॉर्टेंट काम दे रखा है, कंपनी को मैनेज करना, तो तुम मतलब समझ सकते हो ना कितना इंपॉर्टेंट रोल है उसका, तो उसको अपनी duties time to time follow करनी है। उसके बाद क्वालिफिकेशन, क्वालिफिकेशन तो आप लोग समझ गए होंगे यार किसका क्वालिफिकेशन होना चाहिए, आईसीएसआई का मेंबर, सिर्फ वही इंसान कंपनी सेक्रेटरी का रोल कर सकता है। उसके बाद है अपॉइंटमेंट। अब देखो यार यहाँ पे अपॉइंटमेंट, यहाँ पे आप ये कह सकते हो कि अगर कंपनी को कोई रोल, कोई मतलब किसी के साथ, किसी कंपनी के साथ मीटिंग करनी पड़ती है तो उसका एक बहुत ज़्यादा अपॉइंटमेंट करके दे सकता है, मतलब ठीक है, मतलब कोई भी अपनी मीटिंग करनी है तो सीएस का काम होता है कि सर आपकी यहाँ मीटिंग है, इस कंपनी के साथ मीटिंग है तो वो आपने अपॉइंटमेंट ला के दी। उसके बाद है पेड एम्प्लॉय। अब यहाँ पर देखो यार, कंपनी सेक्रेटरी कितना बड़ा जॉब है, फ्री में तो काम करेगा नहीं, उसको इतना बड़ा टास्क दिया गया है, वो सैलरी तो होना मिलना चाहिए ना यार, सैलरी मिले तो मजा भी आता है। उसके बाद यार कॉन्फिडेंशियल ऑफिसर। अब देखो यार, अब तुम सोचोगे सर कंपनी सेक्रेटरी है, उसको तो कंपनी के हर सीक्रेट्स पता होंगे, है ना, क्या सर वो हमें बता सकता है शेयर के प्राइस ऊपर नीचे होंगे या नहीं? सब बता सकता है, लेकिन अगर वो बताता है तो उसको ऐसा फाइन लगेगा कि तुम सोच नहीं सकते, और 10 साल की जेल होगी अलग। और फाइन पता है कितना? चलो ये out of the box knowledge देता हूँ। अगर कंपनी में इनसाइडर ट्रेडिंग होती है, इनसाइडर ट्रेडिंग बाद में सीखेंगे, लेकिन शेयर्स रिलेटेड कुछ टर्म है, अगर कंपनी सेक्रेटरी इनसाइडर ट्रेडिंग करता है तो उसको जेल होती है 10 साल तक, और फाइन पता है कितना? 10 लाख से 25 करोड़ रुपए तक। ये तुम्हारे सिलेबस का नहीं है, आउट ऑफ द नॉलेज दे रहा हूँ। जितना भी तुमने प्रॉफिट किया उसका 3 टाइम्स। देखो बहुत बड़ा टर्म है, अब समझने का कोशिश करो, मैं बस तुम्हें ये बता रहा हूँ। कॉन्फिडेंशियल ऑफिसर है, अगर उसने एक भी इंफॉर्मेशन बाहर पब्लिक को दे दी, बिना कुछ सोचे समझे, बिना कंपनी एक्ट का ध्यान रखे, बिना गवर्नमेंट को इंप्लीमेंट किए, उन्हें बिना बताए, ऐसा नुकसान होएगा भाई। तो कंपनी सेक्रेटरी बनने से पहले सब चीजों का ध्यान रखना। उसके बाद यार देखो रिप्रेजेंटेटिव, कंपनी सेक्रेटरी बहुत अच्छा बोलने की जो उसकी एबिलिटी होती है बहुत अच्छी होनी चाहिए, एकदम स्ट्रांग होना चाहिए, लगना चाहिए यार ये पर्सन एकदम इन्फ्लुएंस कर सकता है, मतलब एकदम बोलते हैं ना एकदम पंक्चुअल होना चाहिए, एकदम डेडिकेटेड होना चाहिए उसके वर्क के लिए। और प्रेशर बहुत ज्यादा होता है इस पर्सन पे, तो उसको प्रेशर हैंडल करना भी आना चाहिए। अब बात करते हैं उसकी क्वालिटीज की, तो यार क्वालिटीज में भी यही सब आता है कि वो एकदम अटेंटिव है, बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिकली सोचता है, इमोशनली नहीं सोचता, एकदम रेडी टू वर्क होता है, ट्वेंटी फोर बाई सेवन अपने वर्क को एकदम अप्रिशिएट करता है और हमेशा डेडिकेटेड रहता है। ठीक है, तो बस ये था आज के इस वीडियो में, आपने अपने फीचर्स तक सीखा। नेक्स्ट लेक्चर में हम अगला से स्टार्ट करते हैं। और यार दोस्तों कुछ भी डाउट हो कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला है, प्लीज बताओ, और आपको लेक्चर कैसा लगा ये भी बताओ। ठीक है, कुछ भी डाउट हो इंस्टा पे मैसेज कीजिए, कमेंट सेक्शन आपके लिए दिया रखा है। तो बस इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, ये वाले लेक्चर में मिलता हूँ अभी से अगले ही लेक्चर में, और JR Tutorials पर आपको आना ही है। ठीक है, फिर चलो दोस्तों चलता हूँ।